नमस्ते स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में हर्ष की मृत्यु के बाद जो कन्नौज की स्थिति थी वो कैसी थी, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियो में हमने गुप्तोत्तर काल से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को दी है। तो आप गुप्तोत्तर काल की जो प्लेलिस्ट है उसमें गुप्तोत्तर काल के संबंध में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिलें और आप एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकें, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं, हर्ष की मृत्यु के बाद कन्नौज की स्थिति कैसी थी। हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद उत्तर भारत में राजनीतिक विकेंद्रीकरण एवं विभाजन की शक्तियां एक बार पुनः सक्रिय हो गई। कामरूप में भास्करवर्मा ने कर्णसुवर्ण तथा उसके आसपास के क्षेत्रों को जीतकर अपना स्वतंत्र साम्राज्य स्थापित कर लिया तथा मगध में हर्ष के सामंत माधवगुप्त के पुत्र आदित्यसेन ने अपना स्वतंत्र राज्य स्थापित कर लिया। भारत के पश्चिमी तथा उत्तरी पश्चिमी भागों में कई स्वतंत्र राज्यों की स्थापना हुई। कश्मीर में कार्कोटवंश की सत्ता स्थापित हुई। सामान्यतः यह काल पारस्परिक संघर्ष तथा प्रतिद्वंद्विता का काल था। हर्ष के बाद उत्तर भारत की राजनीतिक गतिविधियों का केंद्र बिंदु कन्नौज बन गया, जिस पर अधिकार करने के लिए विभिन्न शक्तियों में संघर्ष प्रारंभ हुआ। सबसे पहले है चीनी आक्रमण। हर्ष के कोई पुत्र नहीं था, अतः उसके बाद कन्नौज पर अर्जुन नामक किसी स्थानीय शासक ने अधिकार कर लिया था। चीनी लेखक मातुआन लिन में हमें ये बताता है कि छह सौ छियालीस ईस्वी में चीनी नरेश ने वंग हुए हुएनसे के नेतृत्व में तीसरा दूत मंडल भारत भेजा था। जब वह कन्नौज पहुंचा तो हर्ष की मृत्यु हो चुकी थी तथा अर्जुन वहां का राजा था। उसने अपने सैनिकों के द्वारा दूत मंडल को रोका तथा उनकी लूटपाट की। वंग ने किसी तरह भागकर अपनी जान बचाई। प्रतिशोध की भावना से उसने तिब्बती राजा गम्पो तथा नेपाली राजा अंशुवर्मा से सैनिक से लेकर अर्जुन पर आक्रमण किया। अर्जुन पराजित हुआ, उसके बहुत से सैनिक मारे गए तथा उसे पकड़कर चीन ले जाया गया, जहां कारागार में उसकी मृत्यु हो गई। इस कथन से यह तात्पर्य निकलता है कि हर्ष की मृत्यु के बाद उत्तरी भारत में अराजकता एवं अव्यवस्था की स्थिति स्थिति व्याप्त हो गई थी तथा विभिन्न भागों में छोटे-छोटे राज्य स्वतंत्र हो गए थे। हर्ष की मृत्यु के बाद उत्तरी भारत में प्रमुख शक्तियों का विवरण निम्नलिखित है, देखिएगा। हर्ष की मृत्यु के बाद लगभग पचहत्तर वर्षों तक कन्नौज का इतिहास अंधकारमय दिखाई देता है। इस अंधयुग की समाप्ति के बाद हम कन्नौज के राज सिंहासन पर यशोवर्मन नामक एक महत्वाकांक्षी एवं शक्तिशाली शासक को देखते हैं।
यशोवर्मन। और ये जो यशोवर्मन नामक शासक है, ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को ढंग से देखिएगा आप। यशोवर्मन के वंश एवं प्रारंभिक जीवन के बारे में हमें कुछ भी जानकारी प्राप्त नहीं होती है। उसके नाम के अंत में वर्मन शब्द जुड़ा देखकर कुछ विद्वान उसे मौखरी वंश का शासक मानते हैं, परंतु इस विषय में हम निश्चित रूप से कुछ भी नहीं कह सकते। यशोवर्मन के शासनकाल में की घटनाओं के विषय में हम उसके दरबारी कवि वाक्यपति के गौडवहो नामक प्राकृतभाषा के लिखित काव्य से जानकारी प्राप्त करते हैं, जो उसके इतिहास का सर्वप्रमुख स्रोत है। तो वाक्यपति का गौडवहो है, उससे हमें यशोवर्मन के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। गौडवहो यशोवर्मन के सैनिक अभियान का विवरण प्रस्तुत करता है, जो इस प्रकार है। एक वर्षा ऋतु के अंत में वह अपनी सेना के साथ विजय के लिए निकला। सोन घाटी से होता हुआ वह विंध्य पर्वत पहुंचा और विन्ध्यवासिनी देवी को पूजा द्वारा प्रसन्न किया। यहाँ से उसने मगध शासक पर चढ़ाई की। युद्ध में मगध का राजा मार मार डाला गया। तत्पश्चात उसने बंगदेश पर चढ़ाई की। बंग लोगों ने उसकी अधीनता स्वीकार कर ली। बंग विजय के बाद यशोवर्मन ने दक्षिण के राजा को परास्त किया तथा मलयगिरि को पार किया। उसने पारसीकों पर चढ़ाई की तथा उन्हें युद्ध में हरा दिया। पश्चिमी घाट के दुर्गम क्षेत्रों में उसे कर प्राप्त हुआ। वह नर्मदा नदी के तट पर आया तथा समुद्र तट से होता हुआ मरुदेश, राजस्थानी रेगिस्तान जा पहुंचा। यहाँ से वह श्रीकंठ आया तथा फिर कुरुक्षेत्र होते हुए अयोध्या पहुंचा। मंदराचल पर्वत के निवासियों ने उसकी संप्रभुता स्वीकार की। उसने हिमालय क्षेत्र की भी विजय की। इस संसार को जीतता हुआ वह अपनी राजधानी कन्नौज वापस लौट आया। गौडवहो का उपयुक्त विवरण कहाँ तक सही है ये नहीं कहा जा सकता। इसमें बंग गौड़ देश के राजा का नाम नहीं मिलता। गौड़ विजय का उल्लेख भी काव्य के अंत में हुआ है। इस काव्य का विवरण अत्यंत अतिरंजित प्रतीत होता है तथा यह विश्वास करना कठिन है कि उसने इसमें वर्णित उत्तर और दक्षिण के सभी राज्यों को जीता होगा, परंतु उसकी पूर्वी विजयों की पुष्टि नालंदा से प्राप्त एक लेख से हो जाती है। इसमें उसे सार्वभौम शासक कहा गया है। इससे मगध तथा गौड़ पर उसका अधिकार प्रमाणित होता है। उसके समय हुई चाओ नामक चीनी यात्री कन्नौज आया था। यद्यपि वह शासक का नाम नहीं लिखता, फिर भी यह पता यह बताता है कि वह एक विस्तृत प्रदेश का स्वामी तथा अनेक युद्धों का विजेता था।
यशोवर्मन ने 731 ईस्वी में पु-टा-सिन अर्थात बुद्धसेन नामक अपने मंत्री को चीनी शासक के दरबार में भेजा था। चीनी विवरणों में उसे ई सफोमो कहा गया है, जो मध्य देश का राजा था। कश्मीर नरेश ललितादित्य मुक्तापीड, जिसने 736 ईस्वी में अपना एक दूत मंडल चीन भेजा था, यशोवर्मन का उल्लेख अपने एक मित्र के रूप में करता है। ऐसा लगता है कि इन दोनों राजाओं ने चीनी शासक से अरबों के विरुद्ध सैनिक सहायता की मांग की थी। सिंध को जीतने के बाद अरबों ने कन्नौज की ओर एक सेना भेजी, जिसे यशोवर्मन ने हरा दिया होगा। अतः गौडवहो के पारसीकों से तात्पर्य सिंध के अरबों से ही हो, प्रतीत होता है। इस प्रकार ललितादित्य तथा यशोवर्मन ने कुछ समय के लिए अरबों के विरुद्ध मोर्चा तैयार किया, परंतु शीघ्र ही इन दोनों के संबंध बिगड़ गए। कल्हण की राजतरंगिणी में दोनों शासकों के पारस्परिक संघर्षों का उल्लेख हुआ है। ऐसा पता चलता है कि युद्ध में यशोवर्मन बुरी तरह पराजित किया गया और उसका राज्य छिन्न भिन्न हो गया था। राजतरंगिणी में काव्यात्मक ढंग से कहा गया है कि वाक्पति, भवभूति आदि कवियों द्वारा सेवित यशोवर्मा उसका अर्थात ललिता द्वितीय का ललितादित्य का गुणगान करने लगा तथा यमुना से लेकर कालिका अर्थात काली नदी तक के बीच का कन्नौज राज्य का भाग ललितादित्य के महल का आँगन बन गया। यशोवर्मन विद्वानों का आश्रयदाता था। यशोवर्मन ने 700 ईस्वी से 740 ईस्वी तक शासन किया। वह विद्वानों का आश्रयदाता भी था। वाक्पति के अलावा संस्कृत के महान नाटककार भवभूति उसके दरबार में निवास करते थे। तो वाक्पति, भवभूति ये यशोवर्मन के दरबार में निवास करते थे। भवभूति ने तीन प्रसिद्ध नाटक ग्रंथों की रचना की है जो इस प्रकार हैं: मालतीमाधव, उत्तर रामचरित और महावीरचरित। तो मालतीमाधव है, इसमें दस अंकों का नाटक है यह है, और इसमें माधव तथा मालती की प्रणय कथा वर्णित है। उत्तर रामचरित, उत्तर रामचरित में भी सात अंक हैं। इसमें रामायण के उत्तरकांड की कथा है। भवभूति करुण रस के आचार्य माने जाते हैं। महावीरचरित, महावीरचरित के सात अंकों में राम के विवाह से राज्याभिषेक तक की कथा है। यशोवर्मन का धर्म क्या था? यशोवर्मन शैव मतानुयायी था। उसका उत्थान और पतन उल्का की भांति रहा। जैन ग्रंथों में उसके पुत्र का नाम आमर आम्राजव मिलता है, उस जिसने उसके बाद कन्नौज और ग्वालियर पर शासन किया, किंतु इन विवरणों की ऐतिहासिकता संदिग्ध है। वर्तमान स्थिति में हम यशोवर्मन के उत्तराधिकारियों के विषय में निश्चित रूप से कुछ भी नहीं कह सकते। उसके बाद हम कन्नौज में आयुध नामधारी राजाओं को शासन करता हुआ पाते हैं। इनमें वज्रायुध, इंद्रायुध तथा चक्रायुध के नाम मिलते हैं। ये सभी अत्यंत ही निर्बल शासक थे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने हर्ष हर्ष की मृत्यु के बाद शासन करने वाले राजा के बारे में जानकारी प्राप्त की और एग्जाम की दृष्टि से ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।